Hello everyone, JAIDEVI COMPETITION CLASSES में आप लोगों का स्वागत है। आप लोग हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अपने दोस्तों से भी बोलें वो हमारे चैनल को लाइक करें। Thank.
Good morning everyone, by JAIDEVI COMPETITION CLASSES में आप लोगों का स्वागत है। तो आज है 22 मार्च 2021 से डेली करंट अफेयर की क्लास में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे हम आपके समक्ष डिस्कस करेंगे और उनके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी बताएंगे। तो चलें चलते हैं अपने हम आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। तो देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन कौन सा बना हुआ है। तो देखते हैं, चलें चलें अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्रों में सबसे सस्ते एलईडी बल्ब प्रदान करने के लिए 19 मार्च 2021 को ग्राम उजाला योजना शुरू की है। तो किसने शुरू की है देख लेते हैं। गृह मंत्रालय ने, जल शक्ति मंत्रालय ने, या केंद्रीय शक्ति और नवीनीकरण मंत्रालय ने, या नीति आयोग ने। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर जो है, ऑप्शन नंबर हमारा सही हो जाएगा option number C, option number 3, केंद्रीय शक्ति और नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय द्वारा ये योजना शुरू की गई है। क्या है कि 19 मार्च को, 19 मार्च से स्टार्ट होगा ये एलईडी बल्ब वितरण। ठीक है, एलईडी बल्ब वितरण योजना है ये शुरू होगी। ठीक है, तो देख लेते हैं इसके बारे में। ग्राम उजाला योजना के महत्वाकांक्षी योजनाओं को जो ग्रामीण क्षेत्रों में दुनिया के सबसे सस्ते एलईडी बल्ब प्रदान करेगा। यह भारत में इस तरह की पहली योजना है। यह इन क्षेत्रों में 10 पर 10 पर एलईडी बल्ब प्रदान करता है, मतलब 10 रुपये में एलईडी बल्ब मिलेगा। ठीक है, इस योजना के तहत बल्ब राज्य द्वारा संचालित एनर्जी इन्फिशिएंसी सर्विस लिमिटेड की सहायक company convention energy service limited द्वारा पेश किए जाएंगे। ग्रामीण क्षेत्रों में 10 रुपये में कुछ 600 मिलियन एलईडी बल्ब वितरित किए जाएंगे, इनका प्रस्ताव पारित हुआ है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में भारतीय नौसेना landing craft utility L fifty eight को भारतीय नौसेना में कहाँ कमीशन किया गया है? कमीशन मतलब होता है कि कहाँ भेज, मतलब तैनात किया गया है। ठीक है, कोलकाता, पोर्ट ब्लेयर, चेन्नई, मुंबई। तो इसमें हमारा पोर्ट ब्लेयर सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पोर्ट ब्लेयर में किया गया है। क्या किया गया है? तो ये है हमारा landing craft, landing craft utility L fifty eight. ठीक है, इसको भारतीय नौसेना में पोर्ट ब्लेयर में कमीशन किया गया है। ठीक है, तो देख लेते हैं इसके बारे में। 18 मार्च 2021 को भारतीय नौसेना landing craft utility L fifty eight को पोर्ट ब्लेयर, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में भारतीय नौसेना में कमीशन किया गया है। यह landing craft utility mark four, mark four class का आठवां और आखिरी जहाज है। पोर्ट ब्लेयर, अंडमान निकोबार में एक समारोह में जहाज को सेवा में लगाया गया था। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, वन धन योजना के लिए किस राज्य को मॉडल राज्य घोषित किया गया है? तो इसमें छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड, मणिपुर। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4, मणिपुर। मणिपुर को वन धन योजना के लिए, वन धन योजना के लिए मॉडल राज्य घोषित किया गया है। ओके, तो मणिपुर में क्या है, बंधन, बंधन योजना को मॉडल राज्य घोषित किया गया है ये मणिपुर। ठीक है, मणिपुर क्षेत्रफल के हिसाब से यहाँ सबसे ज़्यादा वन है। ओके, तो देख लेते हैं पर्यावरण का, पर्यावरण पर प्रथम सम्मेलन, हाँ, प्रथम सम्मेलन किस वर्ष किया गया था? तो कब किया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था। और ये सम्मेलन जो था वो कहाँ किया गया था? स्टॉकहोम। कहाँ? स्टॉकहोम, स्टॉकहोम में किया गया था। ये स्टॉकहोम है कहाँ? तो ये स्वीडन में है। स्टॉकहोम ये कहाँ है? स्वीडन में है। ठीक है, स्वीडन में है। और इसमें कुल कितने देश ने, कुल, कुल कितने देशों ने भाग लिया था? तो इसमें कुल 119 देशों ने भाग लिया था। कितने? 119 देशों ने इसमें भाग लिया था। ठीक है, चलते हैं, देख लेते हैं इसके बारे में। तो मणिपुर, मणिपुर के बारे में देखते हैं। मणिपुर की राजधानी इम्फाल, यहाँ की राज्यपाल हैं नजमा हेपतुल्ला, मुख्यमंत्री हैं बी एन बीरेन सिंह। लोकसभा सीटें दो हैं, राज्यसभा की सीटें एक है और विधानसभा की सीटें साठ हैं। और यहाँ के राष्ट्रीय उद्यान है हाँ, काबिल लामजाओ, कौन सा? काबुल लामजाओ यहाँ का एक राष्ट्रीय उद्यान है। चलते हैं, देख लेते हैं इसके बारे में। TRIFED tribal cooperative marketing federation of India आदिवासी उत्थान के लिए काम करने वाली नोडल एजेंसी के रूप में स्थापना के बाद कई कार्यक्रम और पहलुओं को लागू कर रही है। इन पहलुओं पर उद्देश्य भारत को आत्मनिर्भर अभियान के तहत आत्मनिर्भर बनाना है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, किस राज्य सरकार ने, किस राज्य सरकार ने समर अभियान शुरू किया है? क्वेश्चन क्या है, किस राज्य सरकार ने समर अभियान शुरू किया है? छत्तीसगढ़, उड़ीसा, मणिपुर, झारखंड। तो इसमें हमारा ऑप्शन कौन सही हो जाएगा? तो आप देखें और बताएं इसमें हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, झारखंड। झारखंड में समर अभियान शुरू किया गया है। कौन सा? समर अभियान शुरू किया गया है। ठीक है, तो देख लेते हैं समर अभियान के बारे में। तो झारखंड के बारे में पहले देखते हैं। झारखंड की राजधानी है रांची, राज्यपाल हैं द्रौपदी मुर्मू, मुर्मू, मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन। लोकसभा सीटें चौदह हैं, राज्यसभा की सीटें छः हैं और विधानसभा की सीटें इक्यासी हैं। यहाँ का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है कौन सा? बेतला। बेतला यहाँ का राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, तो देख लेते हैं समर के बारे में। झारखंड सरकार ने समर अभियान शुरू किया है जो हाल ही में कुपोषण और एनीमिया विवरण, एनीमिया निवारण अभियान के लिए राज रणनीति कार्रवाई पर के लिए खड़ा हुआ है। झारखंड के कुपोषण को निपटने के लिए अभियान शुरू किया गया था। एनीमिया महिलाओं और कुपोषित बच्चों की पहचान करने के उद्देश्य से समर अभियान की शुरुआत की गई है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने ऊर्जा स्वराज यात्रा में अपनी सवारी की जिसे जिसे किस आईआईटी द्वारा बनाया गया है? तो इसमें देख लेते हैं IIT Delhi, IIT Bombay, IIT Kharagpur और आईआईटी मद्रास। तो इसमें हमारा आईआईटी बॉम्बे हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? आईआईटी बॉम्बे द्वारा क्या बनाया गया है? अपनी सवारी। ठीक है, अपनी सवारी जो है ये एक मतलब बस बनाई गई है। ठीक है, तो इसके इस, जो इस ये हमारे केंद्रीय मंत्री कौन है? तो केंद्रीय ऊर्जा मंत्री तो रमेश पोखरियाल निशंक हैं। ठीक है, केंद्रीय मंत्री हैं र, मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक जी हैं। ठीक है, तो उन्होंने उसका उद्घाटन किया है। तो देख लेते हैं रमेश पोखरियाल ने क्या किया? केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल के निशंक ने स्वी स्वी ऊर्जा स्वी ऊर्जा स्वराज यात्रा बस में अपनी सवारी की, जिस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी बॉम्बे के प्रोफेसर डॉक्टर चेतन सिंह सोलंकी ने बनाया है। ऊर्जा स्वराज यात्रा बस सौर ऊर्जा पर चलती है, ठीक है। ये ऊर्जा जो है ये सौर ऊर्जा के ऊपर चलती है बस, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कौन सा एथलीट कौन सा एथलीट पुरुषों के 3000 मीटर स्टीपल चेंज में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? कौन सा एथलीट कौन सा एथलीट पुरुषों में पुरुषों के 3000 मीटर स्टीपल चेंज में नया रिकॉर्ड बनाया है? गीता फोगाट, रश्मा मंथानिया, अवनीश से अवनीश सेवले, अजय माथुर। तो इसमें हमारा कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, अवनीश सेवले। अवनीश सेवले जो हैं इन्होंने एथलीट पुरुषों में एथलीट पुरुषों में तीन हज़ार मीटर स्टीपल चेंज में नया रिकॉर्ड बनाया है, ठीक है। तो देख लेते हैं इसके बारे में, इसके बारे में देख लेते हैं। भारतीय एथलीट अविनाश सेवल ने पटियाला में चल रहे federation cup senior national national athletic championship में पुरुषों की तीन हज़ार मीटर चेन स्टीपल चेंज स्पर्धा में आठ पॉइंट दो बीस दो आठ पॉइंट बीस पॉइंट बीस के समय के साथ एक नया रिकॉर्ड बनाया है। इसके साथ छब्बीस वर्षीय अविनाश ने का एक नया रिकॉर्ड तोड़ दिया जो उन्होंने जो उन्होंने दो हज़ार उन्नीस में बनाया था, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नीदरलैंड के लगातार चौथी बार प्रधानमंत्री कौन बने हैं? नीदरलैंड के लगातार चौथी बार प्रधानमंत्री कौन बने हैं? मार्क रूटे, जूनो देशी, मार्केल या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, मार्क रूटे। मार्क रूटे जो है नीदरलैंड के लगातार चौथी बार प्रधानमंत्री बने हुए हैं, ठीक है। तो देख लेते हैं देख लेते हैं इसके बारे में। नीदरलैंड के बारे में, नीदरलैंड यूरोप महाद्वीप का में स्थित है, राजधानी एम्स्टर्डम है, मुद्रा इसकी यूरो है, प्रधानमंत्री मार्क रूटे हैं। ये अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यहाँ कौन सा है? आईसीजे या आईसीसी का मुख्यालय हेग नीदरलैंड में भी स्थापित है। कौन सा? इंटरनेशनल क्रिकेट एसोसिएशन का, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, इसके बारे में देख लेते हैं। नीदरलैंड के प्रधानमंत्री मंत्री प्रधानमंत्री मार्क रूटे ने 2021 में संसदीय चुनाव में जीत हासिल की है, जिसमें अधिकांश सीटों पर चौथे सीधे कार्यकाल के लिए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है ली गई। इसके पहले रूटे ने उन्होंने उनके मंत्रिमंडल ने बाल कल्याण धोखाधड़ी से संबंधित एक घोटाले के के जवाब में 15 जनवरी 2020 को इस्तीफा दे दिया। हालाँकि 2021 के चुनाव तक रूटे पद पर बने रहे। रूटे अक्टूबर 2010 से नीदरलैंड के प्रधानमंत्री हैं, 2010 से, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्रेडिट कार्ड व्यवसाय के प्रबंधन के लिए किस बैंक ने सहायक कंपनी सहायक कंपनी की स्था, की स्थापना की है? Punjab national bank, union bank, इंडियन बैंक या एसबीआई बैंक। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा Indian bank, Punjab national bank. Punjab national bank ने क्रेडिट कार्ड व्यवसाय के प्रबंधन के लिए एक सहायक कंपनी के साथ स्थापना की है, तो वह पंजाब नेशनल बैंक ने, ठीक है। तो देख लेते हैं इसके बारे में। पंजाब नेशनल बैंक ने अपने क्रेडिट कार्ड व्यवसाय के प्रबंधन के लिए पूर्ण स्वामित्व वाली अपनी कंपनी पीएनबी कार्ड्स एवं सर्विस लिमिटेड की स्थापना की है। पीएनबी कार्ड्स एवं सर्विस लिमिटेड को 16 मार्च 2021 में रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज दिल्ली द्वारा शामिल किया गया है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सामिया सुलुहू हसन ने किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? नीदरलैंड, कंबोडिया, जकार्ता, तंजानिया। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही है ऑप्शन नंबर डी, तंजानिया। सा, सामिया सुलुहू हसन, सामिया सुलुहू हसन ने ये पहली महिला राष्ट्रपति हैं जो कहाँ की बनी है? तंजानिया की। ये इससे पहले, ये इससे पहले जो सामिया तंजानिया सुलुहू हैं, ये इससे पहले यहाँ की उपराष्ट्रपति थी। कौन, कौन थी? उपराष्ट्रपति थी। उपराष्ट्रपति यहाँ की पहले से ही थी, ठीक है, पहली ही थी, ये भी थी, पहली उपराष्ट्रपति थी। क्या थी? पहली उपराष्ट्रपति थी। और जब यहाँ के राष्ट्रपति ने इस्तीफा दे दिया है तो यहाँ की अब ये राष्ट्रपति बन गई हैं, ठीक है, यहाँ की राष्ट्रपति बन गई हैं। तो देख लेते हैं इसके बारे में। सामिया सुलुहू हसन ने पूर्वी अफ्रीका देश की पहली महिला नेता बनने वाली तंजानिया की छठी राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। इकसठ वर्षीय हसन ने पूर्व राष्ट्रपति जॉन जॉन मैगुफुली की मृत्यु के बाद राष्ट्रपति पद ग्रहण किया। हृदय की स्थिति के कारण उनकी मृत्यु हो गई थी मैगुफुली की, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इंडियाज पावर एलिट जाति वर्ग और संस्कृति क्रांति की पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? इंडियाज पावर एलिट जाति वर्ग और संस्कृति क्रांति की पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? अजय माथुर, पवन कुमार, सत्यम अवस्थी, संजय बारू। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, संजय बारू। संजय बारू जो हैं ये हमारे पूर्व प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री कौन थे हमारे? पूर्व प्रधानमंत्री हमारे थे, पूर्व प्रधानमंत्री के ये सहायक, सहायक एडिटर थे, ठीक है, सहायक एडिटर थे। तो देख लेते हैं इसके बारे में। विश्व, विश्व ओरल स्वास्थ्य दिवस पर हर साल 20 मार्च को मनाया जाता है। ये थोड़ा यहाँ गलत आ गया है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, विश्व मौखिक स्वास्थ्य दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो 15 मार्च, 16 मार्च, 17 मार्च या 20 मार्च। तो हमारा विश्व ओरल दिवस जो है वो 20 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 20 मार्च को मनाया जाता है विश्व ओरल दिवस, ठीक है। विश्व ओरल दिवस जो है ये 20 मार्च को मनाया जाता है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
यशस्विनी देसवाल ने भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता, वह किस खेल से संबंधित हैं? यशस्विनी देसवाल ने भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता, वह किस खेल से संबंधित हैं? बैडमिंटन, टेनिस, शूटिंग, तीरंदाजी। तो इसमें से हमारा ऑप्शन कौन सही हो जाएगा? तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर देखते हैं कौन सही हो जाएगा। हमारा ऑप्शन नंबर इसमें सही है ऑप्शन नंबर तीन, शूटिंग। शूटिंग शूटिंग में ये कौन सा, किसने जीता है स्वर्ण पदक? तो यशस्विनी देसवाल। यशस्विनी देसवाल जो हैं इन्होंने पहला स्वर्ण पदक जीता है। कौन सा पहला स्वर्ण पदक जीता है? तो किस खेल से संबंधित हो जाएंगी? तो ये शूटिंग खेल से संबंधित हो जाएंगी। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं इसके बारे में। यशस्विनी देसवाल ने doctor Karni Singh shooting range के international shooting shooting sport federation world cup rifle pistol shotgun और महिला 10 मीटर एयर पिस्टल फाइनल में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता। देसवाल ने अपनी श्रेणी में नेतृत्व करने के लिए 238.8 अंक अर्जित किए। एक अन्य भारतीय निशानेबाज मनु भास्कर मनु भाकर ने 236.7 अंकों के साथ रजत पदक जीता है। ठीक है, रजत पदक जीता है। किसने जीता है रजत पदक? देख लेते हैं रजत पदक किसने जीता है, तो बताइए रजत पदक जो जीता है वो किसने जीता है? तो इसमें मनु भास्कर। कौन थे? मनु भास्कर जो हैं इन्होंने जीता है रजत पदक। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे यहीं समाप्त होते हैं। Thanks for watching friends by JAIDEVI COMPETITION CLASSES. Do like, do subscribe and share now. अपने दोस्तों को शेयर करें और उनसे बताएं कि हम हमारे चैनल को वो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching by JAIDEVI COMPETITION।